नमस्कार, खबर rajasthan में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रदीप शर्मा। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे rajasthan के बूंदी जिले की, जहां अवैध खनन पर लगाम लगाने के लिए प्रशासन ने जिला कलेक्टर के नेतृत्व में एक विशेष अभियान की शुरुआत की है। आपको बता दें कि बूंदी जिले में अवैध खनन एवं ट्रांसपोर्ट पर रोकथाम और प्रभावी कार्रवाई करने के लिए जिला कलेक्टर अक्षय गोदारा ने अभियान में शामिल विभागों के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। बैठक में शामिल अधिकारियों को जिला कलेक्टर ने निर्देश देते हुए कहा कि डॉबी और चंबल नदी के किनारे होने वाले अवैध खनन पर विशेष निगरानी रखते हुए खनन माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की जाए और साथ ही इस कार्रवाई पर संबंधित उपखंड अधिकारी अभियान के तहत मॉनिटरिंग करेंगे। अवैध खनन के परिवहन के लिए काम किए जाने वाले अन्य रास्तों पर कड़ी निगरानी रखने का आदेश जारी किया गया है। साथ ही अभियान के तहत प्रतिदिन की की जाने वाली कार्रवाई की रिपोर्ट जिला कलेक्टर को भेजी जाएगी। उन्होंने परिवहन विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि ट्रॉली और ट्रक पर रजिस्ट्रेशन अंकित हो, जिसकी सुनिश्चितता करने और ओवरलोड वाहनों के विरुद्ध भी कार्रवाई की जाए। जिला कलेक्टर ने डीएफओ संजीव शर्मा को निर्देश देते हुए कहा कि तलेड़ा क्षेत्र के रेंज में आने वाले वन क्षेत्र में अवैध खनन को लेकर विशेष निगरानी रखें और अवैध खनन की रोकथाम को लेकर पर्याप्त मॉनिटरिंग की जानी चाहिए। अवैध खनन की कार्रवाई के लिए माइनिंग टीम की मांग के अनुसार पुलिस की टीम मुहैया कराई जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि पुलिस, जिला प्रशासन, वन विभाग, परिवहन विभाग तथा माइनिंग विभाग संयुक्त रूप से खनन माफियाओं के विरुद्ध सख्त कार्रवाई करें। अवैध खनन वाले क्षेत्रों को चिन्हित कर कार्य योजना बनाकर लगाम लगाई जाए। निर्धारित लीज के अतिरिक्त किसी भी क्षेत्र में अथवा स्थान पर खनन नहीं हो सके, इसका विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। वन क्षेत्रों में कहीं भी अवैध माइनिंग नहीं हो, इस अभियान के दौरान यह सुनिश्चित करें कि जिले में खनन कार्य नियमों के अनुरूप ही हो, ताकि अवैध खनन पर अंकुश लगे। बैठक में पुलिस अधीक्षक हनुमान प्रसाद मीणा ने कहा कि संबंधित अधिकारी उनके क्षेत्र में नियमित रूप से गश्त करें। अवैध खनन की रोकथाम में पुलिस प्रशासन की ओर से हर संभव मदद उपलब्ध कराई जाएगी। अवैध खनन की कार्रवाई के लिए समय समय पर सूचना दी जानी चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि अवैध खनन और परिवहन में प्रयुक्त वाहनों को जब्त किया जाए। वहीं इस बैठक में अतिरिक्त उप क्षेत्र निदेशक रामगढ़ टाइगर रिजर्व संजीव शर्मा ने एएमआई प्रशांत बेदवाल, परिवहन निरीक्षक शिवाजी राम, खनिज विभाग के पीएल सौर्या आदि मौजूद रहे।